हे ब्यूटीज वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब तो ब्यूटीज आज के वीडियो में मैं आप से शेयर करने वाली हूँ लिक्विड लिप्स्टिक को लगाने का सही तरीका जिससे कि आपको जो लिक्विड लिप्स्टिक है वो परफेक्ट नि लगे लॉंग लास लिक्विड लिप्स्टिक को लगाने से पहले बहुत है आप अपने लिप्स को प्रईप कर लें क्योंकि जो आपके लिप्स है वो काफी ज्यादा ड्राय होते हैं उस पर आप डायेक्ट gittiक को एप्लाय कर लेंगे तो काफी ज्यादा गंदा दिखता है तो यहाँ पर से चार मिनट तक अपने लिप्स पे एजिटेस रहने दूंगी तब तक आप चाहे तो अपना बाकी फेस मेकप कर सकते हैं उसके बाद एक टिशू पेपर की हेल्प से आपको यहाँ पे हलका हलका जो आपने लिप्बाम लगाया है उसको पोच लेना है पूरा आप एकदम से इसे ना पोचे हलका हलका रहने दे ताकि जो आपके लिप्स है वो मॉस्टराइज भी रहे इसके बाद बारी आ जाती है यहाँ पे लिक्विड लिप्स्टिक को एपलाए करने की तो यहाँ पे लिक्विड लिप्स्टिक में मैं NY Bay की लिप्स्टिक को यूज कर रही हूँ इसकी जो link है shade number सब कुछ आपको description box में मिल जाएगा इसको यहाँ पर मैं use करने वाली हूँ इसका जो wound है वो कुछ इस तरीके का है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आपके lips पर outline कर लेनी है कि आपको आपकी lipstick जो है वो कहाँ पर apply करनी है जब आप outline कर लेते हैं तो lipstick को लगाना काफी ज़्यादा easy हो जाता है आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा सा over भी जा सकते हैं अपने outline से then आपने जो outline किया है उसे आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से fill कर लेना है जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने जादा over नहीं किया है आप चाहे तो अपने outline से थोड़ा सा उपर भी जा सकते हैं मैंने जितने मेरे lips है उतना ही outline किया है and then उसको अच्छी तरीके से fill कर दिया है and यह काफी जादा easy होता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना perfectly liquid lipstick जो है वो apply हो जाती है जब आप इस तरीके से liquid lipstick को apply करते हैं तो आपके जो lips है वो smooth भी दिखते हैं आपकी lips की shape भी बहुत अच्छे से निखर के आती है तो I hope आपको ये video ज़रूर पसंद आया होगा आपको ये video ज़रूर पसंद आया होगा पसंद आया हो तो इसे अपने friends के साथ share करना बिलकुल मन भूलिएगा तो फिर मिलते हैं मेरे और भी amazing videos के साथ till then, bye bye